सभी को नमस्कार। मैं Vijay Kumar Matoria, assistant professor, department of geology, government Dungar college, Bikaner. एक बार फिर से आप सभी का इस यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। अभी तक हमने इस यूट्यूब चैनल पे जियोलॉजी से रिलेटेड हाइड्रोजियोलॉजी एवं इंजीनियरिंग जियोलॉजी के काफ़ी टॉपिक्स को यहाँ डिस्कस किया है। आज हम एक नए टॉपिक Mining Geology को यहाँ शुरू कर रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं। Introduction to mining methods. Mining geology. Mining geology है क्या? Mining geology is an applied science which deals with the study of application of geology to mining engineering in such a way that the selection of suitable sites for quarrying and mines can be determined. जैसा कि नाम से ही क्लियर हो रहा है वैसे तो Mining Geology मतलब माइनिंग सेक्टर में जो जियोलॉजी का रोल है उसे हम इस सब्जेक्ट में पढ़ते हैं। अब कहीं पे माइन स्टार्ट करनी है तो उससे पहले जियोलॉजिस्ट, एक जियोलॉजिस्ट का काफ़ी रोल रहता है उस पर्टिकुलर प्लेस पे, उस पर्टिकुलर साइट पे मिनरल अवेलेबल है या नहीं, सबसे बड़ी चीज़ वो चेक कौन करेगा? जियोलॉजिस्ट। वही एक्सप्लोर करेगा कि वहाँ मिनरल है या नहीं, है तो कितनी मात्रा में, उसका उसका रिजर्व कितना है, वो इकोनॉमिकल होगा या नहीं हमारे लिए। और माइंस शुरू होने के बाद भी एक जियोलॉजिस्ट का रोल उतना ही रहता है जितना कि माइंस शुरू होने से पहले जो इन्फॉर्मेशन जियोलॉजिस्ट प्रोवाइड करता है, उसके बाद भी एक जियोलॉजिस्ट का काफ़ी रोल है Mining Geology में, या यूँ कहें माइनिंग सेक्टर में। तो इसी वजह से एक जियोलॉजिस्ट को माइनिंग सेक्टर की भी नॉलेज होनी चाहिए कि माइंस में काम कैसे होता है, क्या माइनिंग प्रोसेस है, क्या मेथड्स हैं। तो उसे जानना ज़रूरी है कि what is mining, mining है क्या। तो आइए जानते हैं। Mining is the extraction of valuable minerals और other geological material from the earth, usually from an ore body, lode, vein, seam, reef और प्लेसर डिपॉजिट्स। वैसे तो सबको ये पता है, इसमें बताने वाली क्या बात है कि मिनरल्स का जो हम एक्सट्रैक्शन करते हैं, मिनरल या अदर जियोलॉजिकल अर्थ मटेरियल्स हैं, जैसे कंस्ट्रक्शन पे हम जो काम में ले रहे हैं जो स्टोन वगैरह, जो रॉक्स या कोई मिनरल्स हैं, या फ्यूल है जैसे कोल, लिग्नाइट वगैरह, उसको हमें एक्सट्रैक्ट करना है अर्थ के अंदर, सब के सब अर्थ के अंदर दबे हुए हैं, उन्हें बाहर निकालने का जो प्रोसेस है उसी को बोलते हैं हम माइनिंग। ये दो पिक्चर्स हमारे स्टूडेंट्स की हैं, कॉलेज के स्टूडेंट्स। एक ये खेतड़ी कॉपर माइंस में विजिट के दौरान की और ये कोलायत के किसी एक माइंस में विजिट के दौरान की। अब आते हैं टाइप्स ऑफ माइनिंग। माइनिंग तो है, अब इसमें कितने तरह की माइनिंग हो सकती है। Mining techniques can be divided into two common excavation types. जो माइनिंग के जो टेक्निक्स हैं मेनली दो तरह से डिवाइड किया है हमने, surface mining and sub surface या अंडरग्राउंड माइनिंग। अब मिनरल्स जो अर्थ के अंदर दबे हुए हैं, अब या तो वो ऊपर ही ऊपर हैं, काफ़ी गहराई में ना होकर ऊपर ही ऊपर की सतह में ही है, या वो बहुत ही ज़्यादा डीप सीटेड है। अब ऊपर की सतह में ही है तो उनको जब हम माइन आउट करेंगे, एक्सट्रैक्ट करेंगे तो सरफेस माइनिंग, और डीप में जाएंगे तो अगर डीप में जाएंगे तो हम अंडरग्राउंड माइनिंग यूज़ करते हैं। अब surface mining is further divided into two types. अब सरफेस के जो मिनरल्स हैं उनको हम दो तरह से डिवाइड करते हैं माइनिंग कर में, एक तो एलुवियल माइनिंग और दूसरा है ओपन कास्ट माइनिंग। जब हम open environment, open surface mining करते हैं उसे ओपन कास्ट माइनिंग कहते हैं। अगर हम बात करें बीकानेर की, तो बीकानेर के जो माइनिंग सेक्टर है उसमें मेनली ओपन कास्ट माइनिंग ही हो रही है अभी, चाहे हम बात करें क्ले की, लिग्नाइट की, सिलिका सैंड या जिप्सम, सभी तरह की माइंस यहाँ ओपन कास्ट mining method से ही हो रही है। हाँ, स्टेट टाइम की अगर बात करें तो यहाँ पे कुछ लिग्नाइट्स की अंडरग्राउंड माइनिंग भी हुआ करती थी। अगर आप बीकानेर के पलाना एरिया के आसपास अगर जाते हैं तो कुछ खेतों में आपको पुराने शाफ्ट्स देखने को मिल सकती है, जो दूर से देखने में कुएं जैसी दिखती है, और वहाँ अगर नज़दीक में जाके आप पूछताछ करें तो आपको लोग बताएंगे कि यहाँ पूर्व टाइम में, पहले के टाइम में यहाँ अंडरग्राउंड माइनिंग होती थी और इसी शाफ्ट से लोग अंदर जाया करते थे। अब इन टाइप्स ऑफ माइंस को हम डिटेल में पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.